अस्सलाम वालेकुम। देखिए गर्मा गर्म लजीज सूप। सर्दियों के मौसम में इससे बढ़ के क्या हो सकता है? तो आज हम लेके आए हैं इसी की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये टेस्टी सूपी मटन पाए। मैंने चार अदद मटन पाए लिए हैं। इसको अच्छे से धो करके ले लिया है। इसमें सवा लीटर पानी डालेंगे और वन एंड हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन paste, one and half tea spoon नमक, तीन अदद तेज़ पत्ते, एक टुकड़ा दालचीनी, दो अदद बड़ी इलायची, दो अदद छोटी इलायची और दो बड़े साइज़ के मोटे मोटे कटे हुए प्याज हैं। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। तीन अदद हरी मिर्चें हैं जिनको तोड़ के इसमें डाल दिया। अब कुकर का ढक्कन लगाएँगे और इसको पकने के लिए रख देंगे। तेज़ आंच पर एक सीटी आने के बाद मैंने आंच को मध्यम कर दिया है और इसे 45 मिनट तक पकाया है। मैंने इसको खुद ही ठंडा होने दिया था। चलिए इसे खोल के देख लेते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे करछुल से। इसमें से खड़े मसाले बाहर निकाल लेते हैं। देखिए ये तकरीबन हो चुका है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ की तली हुई प्याज डालेंगे। प्याज को मैंने घी में फ्राई किया है। प्याज को क्रश करके डाल देंगे, अच्छे से क्रश करके डाल दें। वन फोर टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च है, इसको भी डाल देते हैं। और थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्तियां हैं। नमक देख लेते हैं, अगर कम हो तो और डाल दें। टू टेबल स्पून घी डालेंगे, वही घी हमने यूज़ किया है जिसमें प्याज फ्राई की थी। कुकर का ढक्कन लगाते हैं और तेज़ आंच पर छः से सात सीटी दिला के ठंडा होने देंगे इसे। प्रेशर जब कम हो जाए तो खोल के देख लेते हैं। हमारे paya soup तैयार है। इसको मिक्स करते हैं और इसको तोड़ के देख लेते हैं। देखें ये बहुत अच्छे से गल के तैयार हो चुका है। ज़रा सा हाथ से तोड़ने पे टूट जा रहा है। इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, चाहे तो न डालें, ऑप्शनल है। थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती डालेंगे और अब ये हमारे मटन पाए सर्व करने के लिए तैयार हैं। इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें और हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।